कि दोस्तों एक वार्विस से आपका मेरे यूट्यूब चैनल पर स्वागत आए आज मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से अपने इंटरनेट ब्राउजर की जो अनवांटिड नोटिफिकेशन्स आपको मिलती रहती हैं को करना उप कर सकते हैं यूब कर सकते हैं और प्ल जैसे मैं ब्राउजर को ओपन करता था या ओपन नई भी करता था इंटरनेट या मेरे लैप्टाप से पनेक्ट होता था तो राइट साइड में मुझे एकदम से नौटिफिकेशन्स आना स्टार्ट हो जाती ही इससे कि मैं काम करते वक्स इस्तर्ग होता है तो हो सकता है कि इसके लिए मुझे चलना होगा अपने क्प्यूटर की सक्रीन पर तो चलिए चलते हैं तो चलिए दोस्तों शुरू करता है मैं अपना क्रोम ब्राउजर ओपन कर रहा हूं इसके राइट साइड में आप देख रहे होंगे तीन वर्टिकल डॉट्स बने हुए हैं यहां पर इन पर क्लिक करेंगे और सेटिंग में जाएंगे फिर लेफ्ट साइड वाले पैनल में आएंगे और वहां पर प्राइवेसी और स्क्रीटी पर जाएंगे और वहां पर साइट सेटिंग में जाएंगे तो साइट सेटिंग जब आप खोलेंगे तो वह कुछ इस तरह की जैसे हम notification को क्लिक करते हैं तो यहां पर आपको बहुत सारे option दिख जाएंगे with websites देखिए अगर आप जो भी website आपने अलाओ किया है उन सभी को आप एकदम से इकठाई बंद करना चाहते हैं तो आप उफर से इनको बंद कर सकते हैं ठीक है और मैं नीचे स्क्रॉल करता हूं अलाओ का option जहां पर आपने website को अलाओ किया है जिनकी आपको notification रसे बहुत किया है तो इस सारी मेरे important है जो गूगल की है लेकिने के unknown है यह वाली बिलकुल unknown है तो मैं इसे block करना चाहता हूं या remove करना चाहता हूं चले मैं दिखा देता हूं आपको यहां पर आप इसके end में जो तीन बटन बने हो है बिंदू बने हो है वहां पर आप इसको क्लिक करेंगे तो option मिलेंगे block एडिट और remove का दोस्तों आप block भी कर सकते हैं और इसको remove भी कर सकते हैं ब्लॉक करेंगे तो site आपकी यहीं पर रहेगी block में चली जाएगी देखिए लेकिन साइट आपकी notification में ही रही तो मैं यह से अब इसको remove कर देता हूं आप remove को नीचे से भी कर सकते थे लेकिन मैंने आपको दिखाने के लिए उपर से किया तो इस तरह से दोस्तों आप जो website की जो आपको unwanted notifications आती हैं तो आप Google की setting में जा करके privacy setting में जा करके इसके बाद कर सकते हैं remove कर सकते हैं इसी तरह के और वीडियो जो बेस्टोंगे technology और information पर देखने के लिए मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए like कीजिए share कीजिए और bell icon प्रेस करना मत भूलिए ताकि आपको मेरे नए आने वाले वीडियो की notification मिलती रहे हुआ हुआ है